हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ शिखा शिखा recipe tips में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ नमक पारा की रेसिपी, जो कि आधा आटा और आधा मैदा से आप बना सकते हैं। तो ये मैंने 250 ग्राम मैदा और 250 ग्राम आटा ले लिया है, मिक्स कर लिया, उसमें अजवाइन डाल दिया है और थोड़ी सी डाल दी है कलौंजी, या इसे मंगरेल भी लोग कहते हैं, तो इसे कलौंजी डाल दी है। और उसके बाद मैंने डाल दिया है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप डाल दीजिए इसमें सॉल्ट। और उसके बाद थोड़ी सी कसूरी मेथी रब करके हाथों से उसे डाल दीजिए। और इस तरह से डालने के बाद इसमें लगभग मैंने इसको जब मिक्स कर लिया अच्छी तरह से, तो इसमें डाल दिया है अस्सी M L, eighty M L, eighty M L refined oil, या आप चाहें तो डालडा या ऐसा कुछ भी डाल सकते हैं, तो आप उसे भी डाल सकते हैं और रिफाइंड भी डाल सकते हैं। कोई भी चीज़ अच्छे से मोयम, जब तक आपका ये लड्डू ना बनने लगे तब तक इसे आप अच्छी तरह से ऐसे रब कर करके इसे मिला लीजिए मैदे को और आटे को। इस तरह से मैंने इसको मिला लिया है। और उसके बाद मैंने क्या किया है, इसे अच्छी तरह से एक सख्त आटा, जितना आप सख्त कर सकते हैं उतना ही सख्त बनाइए आटे को। उतना आटा और मतलब मार मार के इसको अच्छी तरह से सख्त जो है गूँथ लेना है आटे को आपको। और जब ये अच्छी तरह से गुथ जाए तो फिर ये देखिए इस तरह से सख्त मैंने जब गूँथ लिया है इसको, तो इसको पार्ट पार्ट में मतलब लगभग जितने बड़े बड़े एक बार में बन सकते हैं उतने मैंने बॉल्स बना लिए हैं। इस तरह से जितना आपके चकले में एक बार आ सके इस तरह से मैंने इसे बना के ये देखिए इस तरह से रख लिया है। और इसको बनाने के बाद मैंने क्या किया है कि एक एक लोई को लेकर के चकले पे बेल करके और उसे डायमंड शेप दे करके कट कर लिया है। तो ये हमारे नमक पारे बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होते हैं। और देखिए इस तरह से मैंने शेप दिया है डायमंड शेप का इसमें, और एकदम हलवाई जैसा बन के तैयार होगा। बिल्कुल भी आपको लगेगा नहीं कि आप बाज़ार का नहीं खा रहे हैं, उस तरह से बन के तैयार हो जाएगा। उससे अच्छा बन के तैयार होगा। इवन आटे से बन रहा है तो और भी हेल्दी भी है, टेस्टी भी है। तो आप इस तरह से इसको जब आप पूरा काट करके तैयार कर लीजिए तब इसे एक साथ छान लीजिए। पूरा एक साथ पहले काट लीजिए फिर छान लीजिए इसको। इस तरह से मैंने इसको काट करके अच्छा गोल्डन ब्राउन तला है। तो इस तरह से मैंने तल के तैयार कर लिया है और स्टोर करके आप रख सकते हैं। जब भी आपको चाय पीने का मन है निकाल लीजिए, थोड़ा सा खा लीजिए। तो ये ऐसी चीज़ है कि आप स्टोर करके अच्छे से रख सकते हैं इसे। तो ये देखिए मैंने गोल्डन ब्राउन होने तक सारे अच्छी तरह से काढ़ लिए हैं।
namak pare को। और बहुत ही बेहतरीन टेस्ट आता है और झटपट बन के तैयार भी हो जाएगा। ये देखिए, इस तरह से बन के एकदम कुरकुरा खस्ता बन करके तैयार हो गया है। और मैं क्या करती हूँ, इसको स्टोर करके रख देती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा आपको कैसी लगी। Thank you.